ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। श्रीगौरङ्गा नित्यानंद श्री अद्वैतचंद्र गदाधर श्रीवासादि गौरभक्तवृंदा। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। हरे कृष्णा हरे कृष्णा, कृष्ण कृष्णा, हरे हरे। हरे राम हरे राम राम राम, हरे हरे। तो आज हम 124वें नंबर श्लोक पे श्री श्री RadhaRas SudhaNidhi चर्चा करेंगे। कल 123वें पे हमने देखा कि श्रीपाद ने साधक अवस्था में प्रार्थना करी। श्री राधा रानी की उनके गुणों की चर्चा करी, उनकी महिमा की चर्चा करी और प्रार्थना करी कि वो श्री राधा रानी की सेवा और दर्शन पा सके। तो जैसे हमने चर्चा करी कि या तो श्रीपाद के हृदय में लीला स्फुरित होती है उनकी प्रार्थनाओं के फल स्वरूप, भगवान की कृपा के फल स्वरूप, और नहीं तो साधक अवस्था में भी यदि वे रहते हैं तो उसमें भी उनका वही जो राधा दास्यम है, उसी प्रगाढ़ राधा दास्यम में उनके हृदय से प्रार्थना निकलती है। स्फूर्ति के अभाव में श्रीपाद का चित्त विगलित रहता है। वे व्याकुल प्राणों से पुकार रहे थे, हे स्वामिनी, मुझे लीला राज्य में ले चलो। और ऐसी विपुल प्रार्थना जब किसी के भी हृदय से निकलती है तो ही उसके हृदय में लीला का स्फुरण होता है। हमारे भीतर और उनमें यही एक बहुत बड़ा भेद है कि हमारे हृदय से ये प्रार्थना नहीं निकलती कि हमारे भीतर उनके रूप को देखने की लालसा हो या उनके गुणों की समझने की लालसा हो, लीला देखने की लालसा, ये हमारे हृदय से नहीं निकलती। हम लोग यंत्रवत अपनी साधना कर रहे हैं और हृदय हमारा सारा संसार में है। हम में और श्रीपाद जैसे सरीखे भक्तों में यही एक बहुत बड़ा भेद है। वो इस संसार में नहीं है, उनकी सारी जो तृष्णा है वो उस तरफ़ लगी हुई है और हमारी तृष्णाएँ इस संसार में है और वो यंत्रवत चल रहा है और वो इस संसार में यंत्रवत जी रहे हैं। तो उन्होंने क्योंकि ये प्रार्थना करी कि राधा रानी उन्हें लीला राज्य में ले चलें, तो उसके फल स्वरूप आज हम देखेंगे कि श्रीपाद की वो प्रार्थना के फलस्वरूप राधा रानी उन्हें उस लीला में ले जाने के लिए आई और उनके हृदय में लीला का स्फुरण भी हुआ। अनाम्र आनंद चंद्रम इरीत दृग अपांग छटा मंथरम किंचित ईर्षि शिरो अवगुंठन पटम लीला विलास अविधम। उन्नीय अलक मंजरी कर कर रुहैर लक्ष्य सत नागर रस्य अंगे अंगम तव राधिके सचकित आलोकम कदा लोकये। हे श्री राधिके, नागरवर श्री कृष्ण के अंग से मिलित अंगावली, मतलब उनका ऐसा विलास कि एक अंग के साथ दूसरा अंग एकदम जैसे मानो मिल ही गया हो। तो श्री कृष्ण के अंग के साथ मिलित अंगावली एवं विपरीत विलासवती, विपरीत विलासवती प्रेम वैवर्त विलास है, इसकी इस श्लोक में चर्चा होगी। तुम्हारी अलक मंजरी अपनी उंगलियों से उठाकर उस लीला विलास परावधि, उस लीला विलास परावधि मतलब जब आपका ये विपरीत विलास हो रहा होगा, उस लीला विलास के समय मैं आपकी जो अलकावली है उसको यहाँ अलका मंजरी कह गया, मैं उसको अपनी उंगलियों से उठाकर, मतलब अपने ही हाथों से वो हटाकर, अनाम्र वदन चंद्र मंथर अपांग छटा। अनाम्र वदन चंद्र का मतलब आपकी थोड़ी सी नजरें झुकी हुई, आपका चेहरा झुका हुआ। मंथर अमांग छटा, मंथर अमांग छटा मतलब आपके भीतर से जो छटा निकल रही है वो थोड़ी उस समय मंथर है, थोड़ी कम है। जैसे उस समय क्योंकि विपरीत विलास चल रहा है तो अनुराग की तो ये उच्चतम अवस्था है, पर उस समय क्योंकि विलास चल रहा है तो विलास के समय जो छटा होती है वो वैसे ही थोड़ी स्वाभाविकता उस समय कम हो जाती है, क्योंकि उस समय इतने लावण्य की आवश्यकता नहीं है, तो लावण्य उस समय कम हो जाता है। तो इसीलिए मंथर अपांग छटा अर्धमुक्त अवगुंठन एवं चकित दृष्टि से कब आपके दर्शन करूंगी। अर्धमुक्त अवगुंठन मतलब थोड़ा सा पल्लू आपका नीचे है, आप देख नहीं पा रही, और जब मतलब देख नहीं पा रही, मंजरी को देख नहीं पा रही, और जब मंजरी आई और उसने अपनी उंगलियों से अलकावली और वो ऊपर किया तो चकित नजरों से श्रीमती उनको देख रही हैं राधिका कि ये कैसे यहाँ पे। तो जब चकित नजरों से उनको देखा तो वो चकित दृष्टि के दर्शन मैं कब करूंगी, ऐसा श्रीपाद प्रार्थना कर रहे हैं। एक मधुर कुंज में श्रीपाद के हृदय में लीला स्फुरित हुई कि एक मधुर कुंज में श्री राधा माधव विलास कर रहे हैं। श्रीपाद किंकरी के रूप में कुंज रंध्रों पर अपनी आंखें रखकर युगल की विलास माधुरी के दर्शन कर रही है। देखते देखते श्री युगल की विलास मात्रैक तन्मयता जागृत हो उठी। विलास मात्रैक तन्मयता ये एक ऐसी अवस्था है जिसमें जो जैसे श्लोक में बोला गया कि एकदम तन्मय हो गए, एक देह के साथ दूसरा देह इतना तन्मय हो गया कि मानो उनमें कोई भेद ही ना रह गया हो। विलास की चरम उत्कर्ष दशा में श्री युगल का चित्त विलास के अतिरिक्त अन्यान्य सभी विषयों में अनुसंधान रहित हो जाता है। जब ऐसी दशा आती है कि विलास मात्राइक तन्मयता हो गई, जिसमें दोनों एक ही अपने आप को एक ही देह महसूस करते हैं, ऐसा लगता ही नहीं कि हम विलग विलग हमारा देह है, अलग है, ऐसा लगता ही नहीं। तो जब ऐसी अवस्था आ जाती है, ये विलास की चरम उत्कर्ष दशा है, सबसे उच्चतम अवस्था है ये। ऐसी आ जाती है तो बोलते इस उनके हृदय में, उनके चित्त में विलास के अलावा किसी विषय का अनुसंधान रहता ही नहीं। मतलब और कोई सुतबुत रहती नहीं, और कोई अनुसंधान और कुछ समझ में आती नहीं, बस केवल एक दूसरे की प्रसन्नता ही उनके हृदय में रहती है। तब अनुसंधान का एकमात्र विषय यही बन जाता है, पारस्परिक सुख तात्पर्य, कि कैसे एक दूसरे को सुख प्रदान करें। परस्पर के सुख विधान के लिए क्रमशः वर्धमान चरम उत्कंठा में नायक नायिकाओं की चेष्टाएँ विपरीत भाव देखने में आता है। जब इतनी चरम अवस्था में पहुँच जाते हैं एक दूसरे को आनंद देने के लिए, तो ऐसा होता है कि और कोई अनुसंधान ही नहीं रहता, ऐसा लगने लगता है कि जैसे मैं यही हूं, और दोनों को एक दूसरे के प्रति ऐसे लगने लग जाता है जैसे हम यही हैं। इतनी चरम अवस्था आ गई उसके बारे में सोचते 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 उसको आनंद देते हुए बढ़ते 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 अनुराग इस अवस्था तक पहुँच गया कि अब फर्क ही नहीं लग रहा है, ऐसे लग ही नहीं रहा है कि मैं कोई विलग हूं। इतनी अब ये अवस्था जो है ये हम केवल यहाँ पे सुन सकते हैं, इसकी अनुभूति चाह के भी नहीं कर सकते, क्योंकि ये अनुभूति मादना के माँ भाव में ही होती है। ये अनुभूति केवल किशोरी जी को ही है, तो ये अनुभूति किसी और को नहीं हो सकती। तो इसीलिए ऐसा बोला जाता है कि ये स्वाद वही जानता है जिसने ये चखा है, और यहाँ कोई इस देह में उसको चख सकता नहीं है। तो इसीलिए चरम उत्कर्ष अवस्था है ये। नायक नायिका जानबूझकर भी अगर अपनी चेष्टाओं को विपरीत घटित कर सकते कर सकते हैं, ये ऐसा भी होता है कई कई लीलाओं में कि वो जान के एक दूसरे का रोल ले लेते हैं। जैसे विश्वनाथ चक्रवर्ती पाद ने श्री कृष्ण भावना अमृत में एक लीला वर्णन करी है जिसमें रास हो रहा है और किशोरी जी बांसुरी बजा रही हैं। उन्होंने कृष्ण का रोल ले लिया है, वो बांसुरी बजा रही हैं और श्याम सुंदर गोपियों के सहित भागते हुए आ रहे हैं और रास में सम्मिलित हो रहे हैं। तो उस रास में राधा कृष्ण ने बुद्धिपूर्वक चेष्टाओं का विपरीत प्रकट किया है, समझ गए? उसमें बुद्धिपूर्वक मतलब उसमें जानबूझ के, ऐसा हो नहीं गया है, प्रेम में ऐसी उत्कट अवस्था नहीं आ गई कि ये हो गया, उन्होंने किया है। किशोरी जी कृष्ण बन गई और कृष्ण जो है वो किशोरी जी की तरह आ रहे हैं और वंशी किशोरी जी बजा रही हैं बीच में खड़े होके। तो ऐसी अवस्था को बोलते हैं, जो ये वाली अवस्था है, इसमें गोपियों ने तो संपूर्ण रासलीला का आस्वादन किया, सारी गोपी, पूरी रासलीला हुई, ऐसे हुई कि कृष्ण की जगह किशोरी जी बंसी बजा रही हैं। सखियों के साथ चमत्कारित्व पूर्ण रस का आस्वादन भी हुआ, सखियों के साथ ये सारा आस्वादन हुआ, तथापि वह प्रेम विलात विवर्त नहीं है। ये ये प्रेम विवर्त विलास नहीं हुआ, क्योंकि ये जान के किया है, जान के किए गए को premvivarta विलास नहीं बोलते। विलास मात्र एक तन्मयता से उत्पन्न भेद ज्ञान शून्यता ही राधा कृष्ण के प्रेम विलास की चरम पराकाष्ठा है। इसका कहने का तात्पर्य, विलास मात्र एक तन्मयता, जब विलास करते करते एक दूसरे को सुख देने के हेतु तन्मयता इतनी बढ़ जाए कि आपस में एक दूसरे की सुध ना रहे, उसको जब भेद ज्ञान शून्यता हो जाती है। उसमें क्या था, भेद ज्ञान है, इसमें भेद ज्ञान शून्य हो गया। जब शून्य हो जाता है तब राधा कृष्ण के प्रेम विलास की चरम पराकाष्ठा हो जाती है, उसको प्रेम वैवर्त विलास कहा जाता है। यहाँ यह बात भी उल्लेखनीय है कि भेद ज्ञान शून्यता ज्ञान मार्ग के साधकों की तरह भ्रम के साथ लीन हो जाने वाली नहीं है। ऐसा भेद ज्ञान शून्यता नहीं है। जैसे ज्ञानियों में भेद ज्ञान शून्यता हो जाता है तो उसमें भी यही हो जाता है कि अपना पता ही नहीं है कि हम कौन हैं, लेकिन उसमें क्या है कि वो एक ज्योति के साथ लीन हो जाते हैं, तो अपना जो स्वरूप है वो खत्म हो जाता है। समझ गए? अपना जो एक भेद था, जो अलग था, वो खत्म हो गया। अब वो ज्योति में लीन हो गए जो ज्ञानी लोग होते हैं। तो उनके मत अनुसार क्या होता है, घट के फूट जाने से घटाकाश महाकाश के साथ मिलकर एकाकार हो जाता है। जैसे इसको क्या बोलते हैं, घटाकाश और महाकाश, अगर आप ये पढ़ोगे तो इसमें जैसे एक मटका है, मटके के अंदर हवा भरी है, आकाश है, जो खाली जगह होती है, अग्नि, पृथ्वी, वायु, आकाश, जल, इन पांच तत्वों से बना है, तो जो ये खाली जगह है इसको आकाश बोला जाता है। तो मटका, मटके के अंदर भी आकाश है और मटके के ऊपर भी आकाश है, और अगर मटका फोड़ दिया तो वो भीतर का आकाश और बाहर का आकाश एक हो गया। तो ऐसे ही वो बोलते हैं कि जीव का पृथक अस्तित्व नहीं है, जीव का कोई अलग अस्तित्व नहीं है, इस देह के अंदर है। जब ये देह खत्म हो जाएगा तो वो और परमात्मा, आत्मा और परमात्मा आपस में मिल जाएंगे, जैसे घटाकाश महाकाश से मिल जाता है, वो उसमें लीन हो जाएंगे। जैसे ही माया का आवरण दूर होगा, शुद्ध जीव ब्रह्म से जाके मिल जाता है, उसका कोई पृथक अलग से कोई अस्तित्व नहीं रहता। ये ज्ञानियों का अंडरस्टैंडिंग है। तो यहां पे बोल रहे राधा कृष्ण निर्विशेष भ्रम नहीं है, यहां जो उनका एकाकार होता है, ये दोनों सविशेष ब्रह्म सच्चिदानंद घन एवं अखंड प्रेम तत्व है। तो लीला स्वादन के लिए ये दो रूपों में विराजमान हैं, वो वैसे ही रहते हैं।
ऐछे राधा कृष्ण दोहे एक ही स्वरूप, लीला रस आस्वादिते धरे दुई रूप। लीला रस का आस्वादन करने के लिए दो रूप लिया है। प्रेम विवर्त विलास जो होता है, उसमें उनके देहों की भेद शून्यता की बात नहीं कही गई है। समझ गए? देह नहीं एक दूसरे के साथ मिलके एक देह बन जाता, देह तो अलग अलग ही रहते हैं। भावों के भेद रहित्य की बात की गई, भाव मिल जाते हैं एक दूसरे से। जैसे किशोरी जी अपने आप को कृष्ण समझने लगी, किशोर, कृष्ण अपने आप को किशोरी जी समझने लगे। तो भाव एकदम से मिल गए, लेकिन शरीर तो पृथक ही रहे, ऐसे थोड़ी कि देखने में ऐसे देखा कि दोनों एक हो गए। तो ज्ञानियों का यही होता है, वो सोचते हैं कि भाई आत्मा और परमात्मा एकदम एक हो गए, वो उनका ऐसा रहता है, पर ये ऐसा नहीं है। <laughs> देह दो ही रहते, चमत्कारित तो ऐसा नहीं होता कि दोनों विगलित हो गए एक देह बन गया, ऐसा नहीं है। एक के मन में रमण भाव, दूसरे के मन में रमणी भाव। हम्म। प्रेम विलर्त विवास में इस रमण रमणी भाव का पार्थिक्य ही लुप्त हो जाता है। यही नहीं समझ में आता रमण कौन है, रमणी कौन है। रमणी रमण समझ रही है और रमण अपने आप को रमणी समझ रहे हैं। नासो रमण ना हम रमणी। <clears throat> Raman रमणी में से कोई विलुप्त नहीं हुआ, किंतु जो रमण भाव है और रमणी भाव है यह लुप्त हो गया है। समझ गए? ये लुप्त हो गया कि मैं रमणी हूं, ये लुप्त हो गया कि मैं रमन हूं, ये भाव लुप्त हो गया। पर ये रमन और रमणी जो है वो तो हैं, देह रूप से तो हैं। तभी कांता की चेष्टाएं कांत में और कांत की चेष्टाएं कांता में प्रकट हो गई। वह भाग भावगत एक के है, वस्तुगत एक के नहीं है। ये बात समझ में आ गई ना? भाव एक के है, वस्तुगत एक के नहीं हुआ। कांता की जो चेष्टाएं हैं वो कांत में आ गई और कांत की चेष्टाएं कांता में आ गई। तो श्रीमद जीव गोस्वामी पाद ने बोला विवर्त का जो अर्थ है वो परिपाक है, और विश्वनाथ चक्रवर्ती पाद ने लिखा कि उसका अर्थ विपरीत है, प्रेम विवर्त विलास। तो प्रेम विपरीत विलास और प्रेम परिपाक विलास। तो बोलते अगर इन दोनों को सही माने तो चरम परिपक्व दशा में यह विपरीत घटित होता है, दोनों ही सही हैं। जब परम परिपक्व हो जाता है, जब एकदम अपनी चोटी पे पहुंच जाता है विलास, जब अनुराग अपनी चोटी पे पहुंच जाता है, तब ये प्रेम विवर्त घटित होता है। तो चोटी पे भी पहुंच गया, परिपाक भी है और विपरीत भी हो जाता है, तो दोनों ही बातें सही हैं। तो परिपाक अवस्था में ही ये विपरीत भाव आ जाता है। किंकरी रूप में श्रीपाद देख रहे हैं कि कांत भाव में विपरीत विलासवती श्रीमती की अलक मंजरी विलास माधुरी में, विलास माधुरी के संपादन में कुछ बाधा उपस्थित कर रही है। किशोरी जी की जो अलकावली आ रही है वो विलास में बाधा उत्पन्न कर रही है।
अलकावली का निरअतिशय शोभा देखकर ही मंजरी शब्द का प्रयोग किया गया है। उसकी ऐसी शोभा है अलकावली की कि उसको वो अलक मंजरी बोल रहे हैं, अलका मंजरी। अलका मंजरी और अल मतलब उसका कहने का तात्पर्य अलकावली ही है। जैसे कल हम चर्चा कर रहे थे कि सेवा ना कहकर प्रेम सेवा उसको कहा गया। महाभाव के चरम मादन का उच्च स्तरीय विलास है, इसलिए अंग प्रत्यंग की इतनी माधुरी है। आज इतनी माधुर्य के साथ क्यों अलकावली को भी बोला जा रहा है? क्योंकि विलास भी अपनी चरम अवस्था पे पहुँचा हुआ है। अनुराग स्वसंवेद दशा और यावद आश्रय वृत्तित्व प्राप्त कर महाभाव होता है। अब ये अनुराग जो है, इसकी दो दशाएँ हैं। ये ये दो दशाएँ एक साथ ही आती हैं। स्वसंवेद दशा और यावद आश्रित, यावद आश्रय वृत्ति। तो ये जो यावद आश्रय वृत्ति है, ये क्या है, इसको समझते हैं। और स्वसंवेद दशा क्या है? देखो, जब अनुराग अपनी चरम अवस्था पर पहुँचता है, तब क्या होता है कि कृष्ण और किशोरी जी, पहले तो ऐसे तो कृष्ण और ब्रज सुंदरियों के बीच ही एक प्रतिस्पर्धा है। वो क्या है कि मैं आपको खुश करना चाहती हूँ और उनके भीतर क्या है कि वो उनको खुश करना चाहते हैं। तो जब किशोरी जी श्यामजू को प्रसन्न करना चाहती हैं और श्यामजू थोड़ा भी प्रसन्न हो जाते हैं तो किशोरी जी प्रसन्न हो जाती हैं। किशोरी जी प्रसन्न करना चाहती हैं, ये देख के ही श्यामजू प्रसन्न होते हैं। अभी चेष्टा बाद में आएगी, उनके भीतर ये जो इच्छा है कि मैं श्यामजू को प्रसन्न करना चाहती हूँ, जैसे हम ये बात बोलते हैं कि कितने प्रेम से हम ऑफरिंग कर रहे हैं, वो प्रेम भगवान देखते हैं, क्या ऑफरिंग कर रहे हैं वो सेकेंडरी है। तो किशोरी जी चाहे मान में आ जाए, पर श्याम जी उससे भी प्रसन्न हो जाते हैं क्योंकि उनका मान भी उनको प्रसन्न करने के लिए ही है। तो किशोरी जी जब उनको प्रसन्न करने की चेष्टा करती हैं, उस चेष्टा से श्यामजू प्रसन्न हो जाते हैं। श्यामजू प्रसन्न होते हैं, ये देख के किशोरी जी प्रसन्न हो जाती हैं। किशोरी जी को प्रसन्न देख के श्यामजू और प्रसन्न हो जाते हैं। श्यामजू को और प्रसन्न देख के किशोरी जी और प्रसन्न हो जाती हैं, और ये एंडलेस है, इनफाइनाइट है। अब ये अनुराग की अवस्था जब अपनी चरम अवस्था में पहुँच जाती है तो यावद आश्रय वृत्ति तक पहुँच जाती है। उसको यावद आश्रय वृत्ति कहती है। यावद आश्रय वृत्ति क्या है कि जैसे समझो कृष्ण को हम बोलते हैं ना, कृष्ण विषय है और भक्त आश्रय है, है ना। तो विषय कृष्ण है, विषय तत्व जो है वो, जो विषय तत्व है वो अपनी सर्वोच्च अवस्था में क्या है कि जब हम विषय कृष्ण को मान लेते हैं। जैसे इस जगत में बहुत सारे विषयों से हम आनंद लेना चाहते हैं, है ना। अब हम क्या हैं, हम आश्रय हैं। मुझे आनंद किससे मिलता है? एक बड़ी गाड़ी से। एग्जाम्पल समझा रहा हूं इस जगत में। तो बड़ी गाड़ी विषय हो गया और मैं आश्रय हो गया कि मेरे सुख का आश्रय क्या है, मेरे पास बड़ी गाड़ी आ जाए। मेरे सुख का आश्रय क्या है, मेरे पास बड़ा घर आ जाए। तो बड़े घर को बोलेंगे विषय और मैं आश्रय। भोक्ता जो है वो आश्रय है, समझ गए। जिसको भोग रहा है वो विषय है। अब विषय अपनी चरमतम अवस्था में क्या पहुंच जाता है? कृष्ण। ये चरमतम अवस्था है विषय की, कि जब किसी भक्त को, जब किसी जीव को कृष्ण से ही आनंद आए, उसके लिए कृष्ण ही विषय है। और आश्रय अपनी चरमतम अवस्था में कब पहुंच जाता है? जब वो विषय को प्रसन्न कर पाए अपने प्रेम से। तो आश्रय अगर भक्त है और विषय अगर कृष्ण है, तो विषय की सर्वोच्च अवस्था कृष्ण है और आश्रय की सर्वोच्च अवस्था राधा रानी है। समझ गए? आश्रय भक्त, सबसे ऊपर भक्त कौन है? राधा रानी। तो आश्रय की सर्वोच्च अवस्था क्या हुई? राधा रानी। विषय की सर्वोच्च अवस्था क्या है? कृष्ण। तो यावत आश्रय वृत्ति जो है, वृत्ति का अर्थ एक तरीके से समझ लो प्रवृत्ति, समझ गए? यावत आश्रय प्रवृत्ति, इस अवस्था में जिसमें कृष्ण से प्रेम करने की आश्रय की प्रवृत्ति सर्वोच्च स्तर तक पहुंच जाती है, ये दशा जो है ये स्वसंवेद दशा है। स्वसंवेद दशा क्या है? जिसमें आश्रय अपनी चरम अवस्था पे पहुंच गया, जो टॉप मोस्ट आश्रय है, मतलब इससे ऊपर आश्रय नहीं हो सकता। आश्रय इतना अच्छा हो गया कि विषय भी आश्रय बन जाए। आप समझ गए बात? समझ गए? जैसे मैं आपको बताता हूं, बहुत अच्छे कपड़े आप पहनना चाहते हो, एक एक्टर है, मैं आपको बिल्कुल संसार में आके बताता हूं, आप समझोगे। एक एक्टर है यहाँ पे, एक हीरो है, बहुत अच्छा हीरो है, सब लोग उसको फॉलो करते हैं। वो बहुत अच्छे कपड़ों को देख रहा है कि ये सेट अगर मैं ये पहन लूं तो मैं बहुत सुंदर लगूंगा, ठीक है। तो वो सेट ऑफ क्लोथ्स, वो कपड़े जो हैं वो विषय है, और वो पर्सनैलिटी जो उसे पहनना चाहता है वो आश्रय है। उसे लग रहा है मैं ये पहन के प्रसन्न हो जाऊंगा। अब वो उसको पहनता है, जब वो उसको पहनता है तो वो पर्सनैलिटी इतनी बड़ी है कि उस पर्सनैलिटी के कारण वो कपड़े चल पड़ते हैं। और हर आदमी पहले तो नहीं वो कपड़ों को इतना अच्छा मानता था, मगर अब अच्छा मानने लगा क्योंकि उस पर्सनैलिटी ने वो कपड़े मान पहन लिए। तो अब क्या हुआ, ये जो आश्रय था, ये इतना ऊपर पहुँच गया कि इसने विषय को आश्रय बना लिया। समझ गए? आज विषय जो है वो आश्रय से चमक रहा है, जबकि विषय तो कृष्ण है, पर कृष्ण जो है उनको इतना चमत्कारित्व हो गया, आश्रय तत्व इतना ऊपर हो गया कि विषय जो है विषय आश्रय हो गया। समझ गए? इसको बोलते हैं यावत आश्रय वृत्ति। यावत आश्रय वृत्ति, आश्रय जो है वो आश्रय भी विषय को आनंद दे रहा है, तो विषय विषय नहीं रहा है, आश्रय आश्रय नहीं रहा है। यही प्रेम विलास विवर्त है। इसीलिए बोल रहे हैं कि जब अनुराग जो है वो स्वसंवेद दशा, स्वसंवेद दशा मतलब आश्रय बहुत ऊपर हो गया, या फिर यावत आश्रय वृत्ति में पहुँच जाता है, जिसमें आश्रय और विषय एक दूसरे को समझ ही नहीं पा रहे कि आश्रय कौन है और विषय कौन है। ऐसी अवस्था में जब पहुँच जाता है और महाभाव की अवस्था में आ जाता है, ये मादन आख्य महाभाव में ही संभव है, ये और किसी में संभव भी नहीं है किशोरी जी के अलावा। मादन की परिणति में ही ये राधा माधव के प्रेम विलास विवर्त का प्रकाश होता है। ये प्रेम विवर्त जो है ये मादन की परिणति में ही हो सकता है, मादन आख्य महाभाव में, यानी किशोरी जी में ही संभव है, और कहीं संभव ही नहीं है ये। किंकरी ने एकाएक कुंज में प्रवेश कर श्रीमती की अलकावली जो है वो उन्मिलित कर, उन्मित कर, उसको उठाकर अर्थात संयत करके यथास्थान सन्निवेशित कर दी, उसको संभाल दिया, उसको पीछे कर दिया। धन्य है सेवा प्राणा राधा दासी का सेवा सौभाग्य। श्रीमती का थोड़ा सा उस समय अवनत मुखचंद्र, मुखचंद्र नीचे है, अर्धमुक्त अवगुंठन है और आधा घूंघट से ढका हुआ है, मंथर अमांग अपांग छटा है, धीरे धीरे उसमें से प्रकाश निकल रहा है। चकित दृष्टि सभी कुछ अभिनव है, ये सारी चीजें सब कुछ, और दृष्टि जो है वो भी हैरान हो गई उनको देख के। अपूर्व मनोरम है, सौंदर्य और माधुर्य की पराकाष्ठा से युक्त है। ये मंजरी वहाँ जाके देख रही है जब वो भीतर चली गई, जब वो उनके केश संपादन के लिए, जब वो उनकी अलकावली को ठीक करने के लिए, सन्निवेशित करने के लिए भीतर जाती है, तो वो ये सारे दर्शन करती है, किस प्रकार उनका मुख जो है वो थोड़ा नीचे झुका हुआ है, उनके चेहरे पे घूंघट आया हुआ है और मंथर अपांग छटा है, दृष्टि भी उनकी कैसी चकित हो रही है, ये सब वो देखती है। साक्षात जब वह इसके दर्शन करती है तो संपूर्ण अभिप्राय उसके लिए भी व्यक्त करना संभव नहीं रहता, ऐसा दृश्य है। रसिक महानुभाव, बाबा इसमें बोल रहे हैं जो रसिक महानुभाव हैं वो श्लोक को प्रच्छन्न रस माधुरी का आस्वादन स्वयं करें। श्री राधा की लीला परम निगूढ़ है, ऊपर से विलास अवधि प्रेम विलास विवर्त, यह जो रहस्य है ये हर कोई समझ नहीं सकता, ये कैसे होता है ये समझ नहीं सकता। प्रयास ही कर सकते हैं थोड़ा सा समझाने का, पर अनुभव का तो विषय ही नहीं है, क्योंकि ये संभव ही नहीं है। ये केवल मादन आखे महाभाव में ही संभव है संभव है। इसीलिए रामानंद राय संवाद में भी हम देखते हैं कि जब रामानंद राय से श्रीमन महाप्रभु पूछते, और बताओ और बताओ, आगे कहे यार, आगे कहे यार, आगे कहे यार, तो आखिरी में जब वो premvivarta विलास की बात करते हैं तो श्रीमन महाप्रभु उनके मुख पे हाथ रख देते हैं कि बस, ये ऐसी चरम अवस्था है कि इसका विवरण नहीं किया जा सकता। तो इसीलिए बाबा भी बोलते, यह निष्ठावान मंजरी भाव के साधकों के प्राणों की प्रिय वस्तु है। वे बड़े एकांत भाव से इस लीला माधुरी का आस्वादन कर आनंद सागर में डूबा करते हैं। श्रीपाद ने इस लीला माधुरी के आस्वादन के साथ साथ यथा योग्य सेवा भी प्राप्त करी है। भीतर जाके उनको ये सेवा भी मिली, ये लीला माधुरी का आस्वादन भी हुआ। इसी के साथ सहसा जब वो किशोरी जी का ऐसा स्वरूप देखते हैं तो उनकी स्फूर्ति में विराम आ जाता है। अब वह साधक दशा में फिर बड़ी आरती के साथ यह आस्वादन पुनः प्राप्त करने के लिए श्री राधा चरणों में यही प्रार्थना कर रहे हैं कि कब मुझे ये दोबारा से तब राधिके सचकित आलोकम कदा लोकय, अब मुझे कब ये दोबारा ये दृश्य प्राप्त होगा कि मैं ऐसा देख पाऊं और ऐसी सेवा कर पाऊं। इसी के साथ ये 124वां श्लोक पूर्ण हुआ। कल 125वें पे चर्चा करेंगे।